नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ numerical Problems देखने वाले हैं velocity of waves के रिगार्डिंग। मेरे प्यारे व्यूअर्स, इसके पहले हम लोगों ने वेव मोशन के रिगार्डिंग numerical Problems देखा है, है ना। आ, दो पार्ट था वहाँ पर बेसिकली, ओके। तो अगर आपने वो numerical Problems नहीं देखा है तो एक बार देखिए, लिंक जो है आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। मेरे प्यारे व्यूअर्स, देखिए velocity of waves के रिगार्डिंग हम लोगों ने अभी तक तीन चार टॉपिक्स डिस्कस किया है। पहला जो टॉपिक था हमारा, वो टॉपिक था आपका Newton's formula for velocity of sound, okay, and Laplace's correction. दूसरा हमारा टॉपिक था velocity of transverse waves on a stretched string. तीसरा हमारा टॉपिक था velocity of longitudinal waves in a gas, okay, in a tube, okay, तीसरा टॉपिक था। चौथा टॉपिक हमारा रिपल्स एंड ग्रेविटी वेव्स का, ओके। तो इन्हीं सब के रिगार्डिंग यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, numericals लेने वाले हैं। ये पार्ट वन है, इसमें टोटल फोर क्वेश्चंस लिया हम लोगों ने। आने वाले वीडियो में है ना एक और पार्ट लेंगे हम लोग जहाँ पर और तीन चार क्वेश्चंस कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा, पहला जो क्वेश्चन हम लोगों ने लिया है वो क्या है, what is the velocity of transverse wave, okay, along a wire 1000 metre of which which is 2.5 K G F and if wire is pulled by a force of 196 newton. देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, एक वेलोसिटी पता करना है ट्रांसवर्स वेव का, ओके। देखिए हमारे पास एक वायर गिवन है जिसका लेंथ है 1000 मीटर, ठीक है। इसका जो वेट है वो है ना वो 2.5 के जी एफ दिया हुआ है, बट इसका मास जो है 2.5 के जी लेंगे, ठीक है। और इसको मान लीजिए हम लोगों ने ऊपर की तरफ क्या किया, इस प्लग कर दिया with a force of 196 newton, okay. तो हमें कह रहा है कि जब हम लोग इसको ऊपर की तरफ प्लग कर दिए 196 न्यूटन फोर्स की मदद से, ओके, तो यहाँ पर इस स्ट्रिंग में जो जो ट्रांसवर्स वेव्स बनेंगी उसका क्या वेलोसिटी होगा, ओके। अब आपको पता है कि जो ट्रांसवर्स वेव्स का वेलोसिटी है उसका एक्सप्रेशन क्या होता है, टी बाई एम, जहाँ पर टी टेंशन होता है और एम जो है मास पर यूनिट लेंथ होता है। तो देखिए टी का वैल्यू तो हमारे पास गिवन है, क्योंकि ये जो फोर्स है ना ये एक्चुअली टेंशन का ही कार्य करती है, आप ऊपर खींचोगे तो ये टेंशन ही लग रहा है एक प्रकार से वायर पर, ठीक है। तो टी जो है ये 196 न्यूटन तो हमारे पास गिवन है। अब देखिए मास भी गिवन है, कितना है भैया 2.5 केजी है ना, और हमारा जो वायर का लेंथ है वो भी गिवन है 1000 मीटर, ठीक है। नाउ अब ये जो m है ना, ये चलिए इसको कैपिटल M ले लीजिए क्योंकि स्मॉल m जो है ये मास पर यूनिट लेंथ है। तो सो जो मास पर यूनिट लेंथ होगा, ये पहला क्वेश्चन है, ठीक है। मास पर यूनिट लेंथ होगा वो क्या होगा, m बाई एल, है ना। अब मास कितना है, टोटल मास है हमारा, अ, 2.5 के जी है, और हमारा लेंथ कितना है 1000 मीटर है। सो मास पर यूनिट लेंथ कितना हो जाएगा, 2.5 इंटू टेन पे पावर माइनस थ्री के जी पर मीटर, ठीक है। ये हो गया मास पर यूनिट लेंथ। अब देखिए हमारे पास टेंशन भी है, मास भी है, फॉर्मूला में रखते हैं। सो जो रिक्वायर्ड वेलोसिटी होगा ट्रांसवर्स वेव का जो इस वायर पर बनेगा वो क्या होगा, v is equal to under root T by M. T कितना है भैया, टू, वन नाइन्टी सिक्स है, वन नाइन्टी सिक्स न्यूटन है, and mass per unit length कितना है, two point five into ten पे पावर माइनस थ्री, ठीक है। Now let's solve it, इसको सॉल्व करना होगा। ऐसा करते हैं कि टेन पे पावर माइनस थ्री को ऊपर लेके चले जाए तो ये पॉजिटिव हो जाएगा और यहाँ पर आपके पास केवल और केवल 2.5 बचेगा। अब ये 2.5 का जो 2.5 है डेसिमल में, इसको डेसिमल यहाँ से हटा देते हैं। डेसिमल हटाने के लिए क्या करना होगा, 196 ninety six into ten पे पावर फोर हो जाएगा बाई 25। अब कैसे देखो 2.5 है तो हम 2.5 है, इसको ऐसे लिख सकते हैं ना 25 बाई टेन, तो यहाँ 25 बाई टेन आएगा तो ये 10 ऊपर चला जाएगा न्यूमरेटर में, ठीक है। तो v is equal to क्या हो जाएगा, अब थोड़ा सा यहाँ पर अब देखो इसको बाहर निकाल सकते हैं हम लोग 10 पे पावर फोर को, है ना। तो अंडर रूट में यहाँ पर क्या आ जाएगा, 25 से इसको डिवाइड करोगे तो कितना आना चाहिए, ट्वेंटी फाइव सेवन जा कितना होता है, 175। तो यहाँ पर कितना बच गया, यहाँ पर आपके पास बच गया 21, है ना। एंड फिर जीरो ले लेंगे तो 21 बचेगा तो 210 हो जाएगा 8 से, फिर 200 हो जाएगा एंड 200 यहाँ 10 एंड फिर यहाँ पर 4 से, ठीक है, इतना आएगा आपके पास, ठीक है ना। एंड यहाँ पे 10 पे पावर 2, ठीक है। कुछ इस प्रकार का जो है वेलोसिटी होगा, किसका, किसका वेलोसिटी होगा, ये वेलोसिटी आपका, ट्रांसवर्स वेव्स का होगा। इसका जब आप रूट निकालते हो तो आपको वैल्यू यहाँ पर मिलेगा v is equal to two point eight मिलेगा, ओके। यहाँ पे 10 पे पावर 2, सो जो वेलोसिटी होगा आपका, ओके, वो क्या हो जाएगा, इससे मल्टीप्लाई कर दोगे तो 280 मीटर पर सेकेंड का वेलोसिटी होगा, किसका, ट्रांसवर्स वेव्स का। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या गिवन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 2 गिवन है, देखिए इसको थोड़ा मोड़ दे, है ना, थोड़ा सा देखिए। क्वेश्चन नंबर 2 क्या गिवन है हमारे पास, a string of mass 2.5 KG, है ना, is under a tension of 200 newton, ठीक है। The length of the stretched string is 20 metre. If transverse jerk is struck at one end of the string, अच्छा, how long does the disturbance takes to reach the other end. देखो यहाँ पर क्या है, मान लीजिए कि एक एंड जो है, एक एंड जो है वायर का वो टाइड है, ओके ओके, और इस पर जो टेंशन लगा है वो कितना है, 200 न्यूटन का टेंशन लगा हुआ है, और स्ट्रेच स्ट्रिंग का लेंथ ट्वेंटी, 20 मीटर गिवन है, ठीक है, और इसका जो वेट है वो 2.5 केजी है। अब देखिए कह ये रहा है कि जो ये जो ट्रांस, मान लीजिए यहाँ से पकड़ के हम लोग इसको झटका दे दिए, कस के झट कस के झटका दे दिए, है ना, या फिर यहाँ से छोड़े, तो जो ट्रांसवर्स वेव्स बना, ये ट्रांसवर्स वेव एक एंड से दूसरे एंड तक पहुँचने में how long does the disturbance takes to reach the other end, other end पहुँचने में कितना टाइम लेगा। तो देखो अगर हम लोग वेलोसिटी इसका पता कर ले तो आसानी से ये चीज़ निकल जाएगा, है ना, क्योंकि वेलोसिटी क्या होता है, डिस्टेंस बाई टाइम या डिस्प्लेसमेंट बाई टाइम, है ना। और डिस्प्लेसमेंट हमारे पास गिवन है, स्ट्रेस्ड स्ट्रिंग का डिस्प्लेसमेंट कितना है, 20 मीटर डिस्प्लेसमेंट गिवन है हमारे पास, है ना। टाइम पता हो जाएगा आराम से अगर हम लोग यहाँ पर वेलोसिटी पता कर ले किसका, ये ट्रांसवर्स वेव्स का। तो इसके लिए क्या करना होगा, फॉर्मूला का प्रयोग। चलिए सबसे पहले फॉर्मूला क्या होता है, T is equal to under root, माफ़ कीजिएगा, we is equal to होता है टी बाई एम। ओके, तो पहले मास पर यूनिट लेंथ निकालते हैं, M is equal to cap, capital M by L ले लेते हैं। चलिए ठीक है, मास कितना है 2.5 है, लेंथ कितना है 20 है, ठीक है, है ना। तो कैसे होगा, केजी और ये मीटर में, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं इसको, यहाँ पर हम लोग यहाँ पर आ, कुछ इस प्रकार से इसको लिखा जा सकता है, है ना, ठीक है, ठीक है। Zero point one two five K G, one two five है यहाँ पर, के जी पर मीटर आएगा इसका मास पर यूनिट लेंथ, ठीक है ना। आइए आगे आइए, अब जो है वेलोसिटी पता करते हैं। टी का वैल्यू कितना गिवन है, two hundred by zero point one two five, ठीक है। नाउ थोड़ा सा सॉल्व करते हैं इसको, सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा two hundred into one thousand by one hundred twenty five. यहाँ से ये देखिए zero point one two five है, तो इसको लिख सकते हैं one two five by thousand. तो यहाँ पर नीचे थाउजेंड आएगा तो ये ऊपर चला जाएगा, कहाँ पर, न्यूमरेटर में, है ना, न्यूमरेटर में चला जाएगा। अब यहाँ पर देखिएगा क्या क्या और कैसे होगा, ठीक है। इसको कटिंग करना पड़ेगा ना, यहाँ से देखिए ट्वेंटी फाइव से अगर इसको कट करते हैं तो कितना होगा, ट्वेंटी फाइव फाइव जा, एंड यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एट जा, है ना। एंड इसको कट करते हैं फाइव से तो कितना होगा, फाइव टू हंड्रेड। तो यहाँ पे कितना आ रहा है, अंडर रूट सिक्सटीन हंड्रेड आ रहा है, है ना। सो रूट निकालोगे तो कितना आएगा, फोर्टी आएगा। तो फोर्टी मीटर पर सेकेंड जो है ये वेलोसिटी हो गया आपका किसका, ट्रांसवर्स वेव्स का। अब चूंकि हमें पता है वेलोसिटी क्या होता है भैया, displacement by time. So time क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट बाई वेलोसिटी। तो डिस्प्लेसमेंट कितना है ट्वेंटी, यहाँ फोर्टी, कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड्स, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका टाइम हो गया जो ट्रांसवर्स वेव लिया एक एंड से दूसरे एंड जाने में। चलिए आगे आइए। अब दूसरा, माफ कीजिएगा, दूसरा क्वेश्चन तो हो गया। तीसरा जो क्वेश्चन है मेरे प्यारे व्यूअर्स वो है a steel wire has a length of twelve metre, है ना। एक स्टील वायर है, इसका लेंथ बारह मीटर है and a mass of two point one zero K G. What should be the tension in the wire so that the speed of transverse wave of the wire equals to the speed of sound in dry air at 20 degree Celsius, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि हमारे पास एक स्टील वायर गिवन है जिसका लेंथ 12 मीटर है और उस मास जो है 2.10 केजी है, ठीक है।
तो कह रहा है कि हम लोग वायर पर कितना टेंशन लगाएंगे, है ना, what should be the tension in the wire, है ना, ताकि जो स्पीड बनेगा ट्रांसवर्स वेव्स का वायर में वो speed of sound in dry air से इक्वल हो एट 20 डिग्री सेल्सियस, है ना। 20 डिग्री सेल्सियस पर जो साउंड का स्पीड होता है, है ना, ड्राई एयर में वो कितना होता है, 343 मीटर पर सेकेंड। तो इस वायर का मतलब इस ट्रांसवर्स वेव्स का जो वायर पर बनेगा इसका वेलोसिटी 343 मीटर पर सेकेंड से इक्वल होगा, है ना। इक्वल करने के लिए हमें कितना टेंशन यहाँ पर वायर पर लगाना होगा, हमें इसी टेंशन के वैल्यू को यहाँ पर पता करना है। अब देखिए हमारे पास इसेंशियल्स क्या क्या है, अर्थात गिवन क्या क्या है, थोड़ा सा ये देख लेते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ा देखिएगा हमारे पास गिवन क्या क्या है। पहले तो भाई हमारे पास लेंथ गिवन है 12 मीटर का, ये क्वेश्चन नंबर 3। मास गिवन है 2.10 के जी, ठीक है ना। सो मास पर यूनिट लेंथ कितना हो जाएगा, एम बाई एल, ये आपका हो जाएगा 2.10 बाई 12 हो जाएगा, है ना। एंड डिवाइड करके चेक करना आप, आपको वैल्यू मिलेगा 0.175 के जी पर मीटर मिल जाएगा, ठीक है ना। Now speed of transverse waves, है ना, तो ट्रांसवर्स वेव का स्पीड क्या होता है वायर में, ओके, ये होता है आपका टी बाई एम, मतलब जितना टेंशन लग रहा है उतना, और divided by per unit mass, इसका रूट। अब अगर हम लोग ऐसा करें, इस रूट को इधर ले आए लेफ्ट हैंड साइड की तरफ, तो क्या होगा, we square जो है टी बाई एम से इक्वल होगा। हम, हमें टेंशन का वैल्यू पता करना है, so we can write T is equal to V square M. अब देखो, देखो यहाँ पर we square M है तो टी, अब आप कहोगे कि हमारे पास वेलोसिटी तो है नहीं ट्रांसवर्स वेव का, लेकिन मेरे प्यारे व्यूअर्स हमें वेलोसिटी इक्वल किससे करना है, इससे 343 मीटर पर सेकेंड से इक्वल करना है, है ना। सो यहाँ पर जो वेलोसिटी प्रोड्यूस होगा वायर, वायर में, यहाँ पर जो ट्रांसवर्स वेव्स का वेलोसिटी होना चाहिए वायर में वो कितना होना चाहिए, 343 मीटर पर सेकेंड। तो वेलोसिटी तो है ही हमारे पास, है ना। सो क्या हो जाएगा, 343 इंटू 343 इंटू ज़ीरो पॉइंट, ये मास पर यूनिट लेंथ है 0.175, है ना, के जी मीटर पर सेकेंड होगा इसका। एंड, uh, आप मल्टीप्लाई करोगे, ओके, तो आपको वैल्यू कुछ इस प्रकार का मिलेगा 2.06 इंटू टेन पे पावर 4 न्यूटन, ठीक है। आप मल्टीप्लाई करके एक बार चेक करो, ठीक है। So this is, this is the third question, okay. Now next question जो है ये थोड़ा सा क्या है, कॉम्पिटिटिव टाइप क्वेश्चन है, है ना। अभी तक जो भी क्वेश्चन देख रहे थे ये यूनिवर्सिटी लेवल तक का था। तो फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि at what temperature will the speed of sound be double its value at 273 kelvin. देखिए कह ये रहा है कि जो हमारा स्पीड है साउंड का, ओके, जो 273 केल्विन पर, मतलब 273 केल्विन पर जो स्पीड होता है साउंड का, ओके, उस स्पीड के दुगना मतलब डबल वैल्यू किस टेम्परेचर पर होगा, ये हमें यहाँ पर पता करना है।
तो चलिए ये चीज़ कैसे पता कर सकते हैं उसको यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। क्या कह रहा है क्वेश्चन कि at what temperature will the speed of sound be double its value at 273 kelvin. Okay, तो देखो हमें एक चीज़ पता है कि चलिए ठीक है, इसके लिए पहले यहाँ पर ऐसा करते हैं कि लेट we one जो है ये आपका आ, मान लेते हैं कि we one ये क्या है, ये आपका स्पीड है किसका, साउंड का, speed of sound at temperature T one. और उसी प्रकार we to जो है ये आपका स्पीड है किसका, साउंड का एट टेम्परेचर टी टू, ठीक है। अब हमें पता है कि जो वेलोसिटी होता है ना साउंड का, वो square root of absolute temperature पर डायरेक्ट है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो हम लोग इसको कुछ ऐसे लिख सकते हैं, V two by V one is equal to under root T two by under root T one, अर्थात ऐसे लिख सकते हैं V two by V one is equal to under root T two by T one. अब बोथ साइड्स अगर आप स्क्वायरिंग करो बोथ साइड्स, तो क्या मिलेगा आपको, V two square by V one square is equal to T two by T one, कुछ इस प्रकार का मिलेगा। नाउ हमें टेम्परेचर पता करना है दूसरे के वेलोसिटी का, है ना। We to मतलब है कि उसका वेलोसिटी कब दुगना होगा, है ना, उसका टेम्परेचर देखना है हमें। तो टी टू पता करते हैं इसके लिए, तो T one into V two square by V one square, ठीक है ना। अब यहाँ देखिएगा T two is equal to T one, T one हमारे पास गिवन है two hundred seventy three kelvin, है ना, एंड जो we to है, ठीक है, ये क्या है, दुगना है आपका किससे, we one से, सो ठीक है, कुछ इस प्रकार से, है ना। यहाँ पर we to जो है ये एक्चुअली वेलोसिटी है टेम्परेचर टी टू पर, ओके, और ये जो we to है आपका, ये क्या है, ये आपका टू we one से इक्वल है, ठीक है, जैसे कि हम लोग कहे थे आपको। सो we can write, यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, T two is equal to two hundred seventy three, ये V one V one cancel कर दीजिए, टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा, मल्टीप्लाई करिए कितना आ रहा है, four three twelve, one carry, twenty eight one twenty nine and one thousand ninety two kelvin जो है आपका टेम्परेचर आ रहा है। इसको डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो टी टू कितना आ जाएगा, one thousand ninety two minus two hundred seventy three kelvin, okay, minus करिए कितना आ रहा है, T two is equal to eight hundred nineteen degree Celsius. So हमारा जो वेलोसिटी है आपका किसका, स्पीड ऑफ साउंड का, ठीक है, वो डबल कब होगा, इस टेम्परेचर पर, है ना, 1092 केल्विन पर, अर्थात 819 डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है। ओके, 273 केल्विन पर जो वेलोसिटी होता है साउंड का, ओके, मान लेते हैं कि वो we one है, ओके, तो इस वेलो ये वेलोसिटी जो है कितने टेम्परेचर पर दुगना हो जाएगा, है ना, ये हमें पता करना है। At what temperature will the speed of sound be double its value at 273 kelvin. प्यारे व्यूअर्स, ये हमारा वेलोसिटी ऑफ साउंड, माफ कीजिएगा, velocity of waves पर जो numerical प्रॉब्लम था उसका पार्ट वन है। ओके, इसके पहले हम लोगों ने काफ़ी चीज़ डिस्कस किया है velocity of waves और वेव मोशन के रिगार्डिंग। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ देखिए, लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली पार्ट में, जहाँ पर हम लोग कुछ और क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे।